स्टूडेंट, तो आज हम देखेंगे कि Linear Regression Model जो हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा था उसको हम लोग Python की मदद से कैसे कोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो किसी भी Machine Learning Model को, ठीक है, Machine Learning Model को कोड करने के लिए हमें कुछ Python की लाइब्रेरी की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो Linear Regression Model के लिए हमें दो लाइब्रेरी की ज़रूरत पड़ेगी। पहला है यहाँ पे Numpy और दूसरा है matplotlib, matplotlib, ठीक है। अब यहाँ पे जो Numpy होता है उसे हम लोग डेटा कंप्यूटिंग के लिए यूज करते हैं, ठीक है, डेटा कंप्यूटिंग के लिए, या हम लोग कह सकते हैं डेटा एनालिसिस के लिए यूज करते हैं। और जो matplotlib होता है वो जैसा नाम से क्लियर है, उसे हम लोग प्लॉटिंग करने के लिए यूज करते हैं जब कोई भी डेटा हमें गिवन होता है और उन उनसे रिलेटेड हमें ग्राफ ड्रॉ करना होता है, ठीक है। तो फॉर प्लॉटिंग ऑफ डेटा, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक एक्स वेरिएबल लेंगे जिसका नाम होगा एक्स ट्रेन, ठीक है। यहाँ पे np डॉट एरे लिखा हुआ है, ठीक है, np डॉट एरे। np मतलब यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है Numpy। Numpy के थ्रू हम लोग एक एरे बनाने की कोशिश करेंगे जो हम लोग किसमें एक्स वेरिएबल में पुट करेंगे, ठीक है। तो एक वेरिएबल हमने रखा है यहाँ पे वन और दूसरा वेरिएबल रखा दो, जिसे हम लोग एरे के फॉर्म में रखेंगे। फिर एक वाई वेरिएबल रखेंगे जिसका नाम होगा वाई ट्रेन, उसे भी हम लोग एरे के फॉर्म में रखेंगे थ्री हंड्रेड और फाइव हंड्रेड, और उसे फिर प्रिंट करा देंगे प्रिंट फंक्शन की मदद से। फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पे प्रिंट करेंगे एक्स ट्रेन को डॉट शेप के फॉर्म में। डॉट शेप क्या करता है? डॉट शेप एक पैरामीटर होता है जो कि Numpy में यूज किया जाता है, क्या करने के लिए? टपल क्रिएट करने के लिए। टपल क्रिएट करने के लिए। अब टपल क्या होता है? टपल जो होता है वो मल्टी वेरिएबल को, मल्टी वेरिएबल को हमें एक साथ क्रिएट करके देता है। मीन्स यहाँ पे एक वेरिएबल ये हो गया, यहाँ पे कोई नेम हो गया, यहाँ पे फिर से कोई वेरिएबल हो गया, और भी कोई वेरिएबल हो गया। तो यहाँ पे मल्टीपल वेरिएबल एक साथ कलेक्ट करके जब देता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? टपल, ठीक है। इसके पोजीशन को हम लोग टी जीरो से रिप्रेजेंट करेंगे, इसे पो-, इसके पोजीशन को हम लोग टी वन से रिप्रेजेंट करेंगे, ऐसे ही इसे टी टू से, ठीक है, और इसे टी थ्री से, ठीक है। इसे हम लोग क्या कहते हैं? टपल, ठीक है। तो सेव फंक्शन हमें क्या यूज करता है? यहाँ पे टपल बनाने में यूज मदद करता है, ठीक है। फिर हम लोग यहाँ पे एक एम वेरिएबल लेंगे जो हमें टोटल नंबर ऑफ यहाँ पे जो शेप क्रिएट हुआ रहेगा उसके नंबर्स को बता देगा, और नंबर ऑफ ट्रेनिंग एग्जाम्पल जो हमने एग्जाम्पल लिए वो कितने हैं उसको हम लोग यहाँ पे प्रिंट करा के देख लेंगे, ठीक है। तो जैसा कि हमें पता है कि एक पहला एग्जाम्पल हमने क्या लिया था, वन और थ्री हंड्रेड का, ठीक है, ये एक्स वेरिएबल है, ये वाई वेरिएबल है। और दूसरा एग्जाम्पल हमने किसका लिया, टू और फाइव हंड्रेड का।
ठीक है, यहाँ पे एक्स के दो वेरिएबल हैं और दो वाई के वेरिएबल है, तो हमने दो कितने एग्जाम्पल लिए, टोटल दो लिए, ठीक है। और एक लेंस फंक्शन भी होता है, लेन फंक्शन जिसे कहते हैं, इसे हम लोग शेप के जगह यूज कर सकते हैं। जो काम शेप का होता है वही काम यहाँ पे लेन का होता है। जो लेन होता है वो total number of variable count करके हमें देता है, ठीक है। जैसे कि लेन एक्सट्रेन दिया हुआ है तो ये नंबर ऑफ ट्रेनिंग एग्जाम्पल यहाँ पे टोटल टू है, ठीक है। क्योंकि एक्सट्रेन में टोटल वेरिएबल कितने हैं, दो हैं, तो यहाँ पे लेन का क्या काम होता है, लेन काउंट करके हमें नंबर ऑफ ट्रेनिंग एग्जाम्पल या उस वेरिएबल के जितने भी अंदर जो भी रहते हैं उनको टोटल काउंट करके प्रेजेंट करता है, ठीक है। इसके आगे देखते हैं, यहाँ पे हमने एक आई जीरो लेट सपोज किया है, ठीक है, let assume let assume I equal to zero. अब आई इक्वल टू जीरो क्यों है, यहाँ पे देखिए जब भी कोई पोजीशन होता है, ठीक है, जैसे ये हो गया, तो इस पोजीशन को पाइथन में हम लोग जीरो पोजीशन कहते हैं, ठीक है, इसे हम लोग वन पोजीशन कहते हैं और डॉट डॉट ऐसे ही बढ़ते हुए जाता है। तो ये जीरो पोजीशन से स्टार्ट होता है, इसलिए हमने यहाँ पे पोजीशन पहले आई इक्वल टू जीरो रखा है, ठीक है। अब एक्स आई क्या रिप्रेजेंट करा है, एक्स ट्रेन के आई पोजीशन को, एक्स वाई क्या रिप्रेजेंट करा, वाई ट्रेन के आई पोजीशन को, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ पे आई जीरो है तो यहाँ क्या लिख सकते हैं, एक्स डॉट जीरो और वाई डॉट जीरो। तो ये किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, ये एक्स के वन को रिप्रेजेंट कर रहा है और वाई का जीरो क्या है, थ्री हंड्रेड है, तो इसे रिप्रेजेंट कर रहा है। तो जैसे हमने इसे प्रिंट कराया एक्स जीरो और वाई जीरो को, तो ये क्या निकल के आ गया, ये निकल के आ गया, ठीक है। अब जब हमारे पास एक्स वेरिएबल वाई वेरिएबल और दोनों के ट्रेनिंग एग्जाम्पल मौजूद है, तो हम लोग क्या करेंगे, P L T dot scatter कर देंगे। अब स्कैटर क्या करता है, स्कैटर यहाँ पे हमें ग्राफ प्लॉट करके देता है। क्या करके देता है, ग्राफ को प्लॉट करके देता है। अब वहां तो एनपी लिखा था, यहाँ पीएलटी का क्या मतलब है, पीएलटी का ये मतलब है कि ये जो स्कैटर फंक्शन है वो किसका है, मैटप्लॉटलिब का है। Matplotlib library का एक फंक्शन है, ठीक है। इसलिए हमने पीएलटी डॉट स्कैटर किया और फिर उसके बाद हमने कहा एक्स ट्रेन वाई ट्रेन और मार्कर एक्स और सी आर करके हमें यहाँ पे रिप्रेजेंट करना है। और ये बाकी का जैसा कि हम लोग मैटलैब पढ़ते हैं उसमें इस तरीके से हमें टाइटल देना होता है जो कि यहाँ लिखा होता है। फिर उसके बाद वाई लेवल क्या होगा जो कि यहाँ लिखा होगा, एक्स लेवल क्या होगा जो कि हमें यहाँ पे नीचे लिखा होगा, ठीक है। उसको हम लोग रिप्रेजेंट करने के लिए नेमिंग करते हैं। तो यहाँ पे हमने वाई लेवल पे लिख दिया price in one thousand of dollar और एक्स लेवल में लिख दिया size of one thousand square feet, ठीक है। प्लॉट शो का मतलब होता है उसे रिप्रेजेंट करके दिखाना।
ठीक है, ये एकदम प्रिंट फंक्शन जैसा होता है। तो यहाँ पे हमें दो वेरिएबल आ गए। अब पहला वाला क्या है, पहला ये था वन और थ्री हंड्रेड, ठीक है, तो जैसा कि हमने यहाँ देखा वन और थ्री हंड्रेड। और दूसरा क्या था, दूसरा हमारे पास टू था और फाइव हंड्रेड था। जैसा कि हमें यहाँ देखने को मिल रहा है कि एक ये है और दूसरा यहाँ पे ये है, ठीक है। तो एक ये बी पॉइंट और इसे हम लोग ए पॉइंट मान लेते हैं, ठीक है। इस तरीके से हमने प्लॉट किया, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जैसा कि Linear Regression में, Linear Regression में जो इक्वेशन बनती है, मैंने पुराने लेक्चर्स में बताया हुआ है कि इक्वेशन क्या बनती है, F W B X is equal to W X plus B, ठीक है। तो हमारे पास एक्स भी है, ये वाई होता है तो वाई भी है, बट हमारे पास डब्ल्यू और बी नहीं है। तो डब्ल्यू बी आप अपने हिसाब से कंसिडर कर सकते हो। तो हमने क्या कंसिडर किया यहाँ पे, consider, consider W is equal to hundred and B is equal to hundred, और उसे हम लोग प्रिंट करा के एक बार चेक कर लिए, ठीक है। फिर एक हम यहाँ पे फंक्शन रन कराएंगे, ठीक है। फंक्शन क्या होगा, डेफ से रिप्रेजेंट करते हैं जब किसी फंक्शन को रिप्रेजेंट करना होता है, और एक फंक्शन होगा जो कंप्यूट करेगा आउटपुट को, ठीक है, किसके रिलेटेड, डब्ल्यू और बी के रिलेटेड। एक्स हमें पहले से पता है। अब ये क्या है, ये हमें टपल के फॉर्म में देता है। एफ डब्ल्यू बी एक वेरिएबल है जो हमें एम के जीरो को देता है। जैसा कि हम पहले जान चुके हैं कि जो एक्स डॉट शेप है वो टपल के फॉर्म में देता है, और टपल कितने आ रहे थे, दो आ रहे थे, ठीक है। और एफ डब्ल्यू बी क्या हो गया, एन पी जीरो। अब जो एन पी जीरो का काम होता है, टोटल नंबर ऑफ एरे को रिप्रेजेंट करना होता है, ठीक है। एन पी जीरो क्या कहता है, यहाँ पे लिखेंगे एन पी जीरोज क्या कहते हैं, वन डायमेंशनल, ठीक है, वन डायमेंशनल एरे को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। कितने एंटिटी के, ठीक है, कितने एंटिटी के, जितना यहाँ पे लिखा हो, ठीक है। एन पी जीरो अगर यहाँ पे एन होता तो ये एन एंटिटी वाले वन डायमेंशनल एरे को रिप्रेजेंट करता, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पे एम है और एम की वैल्यू यहाँ पे टू है, तो यहाँ पे क्या रिप्रेजेंट करेगा, टू, ठीक है, टू एंटिटी वाले डायमेंशन को, क्योंकि हमें पहले ही पता है कि ये भी हमारा टू एंटिटी वाला है और ये भी हमारा टू एंटिटी वाला ही है, ठीक है। तो यहाँ पे अब एक लूप चलाएंगे, ये कौन सा लूप हो गया, ये हो गया हमारा फॉर लूप, ठीक है। अब फॉर लूप चला के यहाँ पे क्या करेंगे, एफ डब्ल्यू बी निकालेंगे। कब तक निकालेंगे, जब तक जो ये आई है वो किसके इक्वल ना हो जाए, एम के। I start कहाँ से होता है, मैंने पहले ही बताया कि आई यहाँ पे जीरो से स्टार्ट होगा, ठीक है, जीरो से स्टार्ट होगा, एक्स जीरो यहाँ पे होगा, एक्स जीरो, ठीक है, एक्स जीरो से स्टार्ट होगा। तो जब एक्स जीरो से स्टार्ट होगा तो एक्स जीरो पे यहाँ पे क्या पुट हो जाएगा, यहाँ पे वन पुट हो जाएगा। फिर ये रन करेगा, रन करने के बाद फिर उसके बाद ये यहाँ पे, ये यहाँ से यहाँ पे ऊपर जाएगा। जब ऊपर जाएगा तो फिर यहाँ पे कौन से पोजीशन पे वो चेक करेगा, फिर यहाँ पे फॉर लूप चलेगा, फिर यहाँ पे दूसरे पे आई इक्वल टू वन के लिए चलेगा। आई इक्वल टू वन के लिए चेक करेगा तो फिर यहाँ पे देखेगा कि एफ डब्ल्यू बी कुछ आया। अब जब ऊपर जाएगा तो पता चलेगा कि ये जो m equal to to था वो पहला क्या था, जीरो था और दूसरा वन पोजीशन पे था, तो दोनों हमारे कंप्लीट हो गए। तो आगे ये फॉर लूप नहीं चलेगा और जो आया है लास्ट में एफ डब्ल्यू बी वही यहाँ पे क्या कर देगा, रिटर्न कर देगा, ठीक है। उसके बाद जब एफ डब्ल्यू बी आ गया तो हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग एक वेरिएबल में कंप्यूट कर देंगे। अब कंप्यूट करने से क्या मतलब आ रहा है यहाँ पे, ठीक है, हमने देखा था कि y डैश जो कि हमारा एस्टिमेटेड था वो निकालना था और एक y था जो कि पहले समय दिया हुआ है, क्या है, 300 और 500। तो जब हमने ये एफ डब्ल्यू भी निकाल लिया तो इसकी मदद से हमें क्या मिल गया, एस्टिमेटेड, जिसकी मदद से हम लोग क्या कर पाएंगे, एक लाइन ड्रॉ कर पाएंगे। जैसा कि हमने देखा था कि जब हम वहाँ पे पहले पॉइंट कुछ दिए हुए थे, ठीक है, Linear Regression में जो पिछले वीडियो में मैंने बताया, और पॉइंट की मदद से बाद में हमने ये फंक्शन चला के, कौन सा, F W B X plus B, ये फंक्शन चला के हमने क्या किया था, क्या किया था, हमने एक लाइन ड्रॉ कर पाई थी, ठीक है। वो लाइन कुछ कैसी थी, इस तरीके से थी, ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पे वो लाइन ड्रॉ करने के लिए हमने क्या करना पड़ेगा, ये फंक्शन चलाना पड़ेगा, और ये फंक्शन चलाने के लिए हमें यहाँ पे एफ डब्ल्यू बी निकालना पड़ा, ठीक है। अब वही एफ डब्ल्यू बी निकला है उसी को हमने यहाँ पे क्या कर दिया, पुट कर दिया, ठीक है। वाई ट्रेन, यहाँ पे एक्स ट्रेन है, वाई ट्रेन की जगह क्या यूज कर दिया, ये, ये कुछ नहीं, ये वाई एस्टिमेटेड है, ठीक है। और दूसरा प्लॉट स्कैटर जो हमने पहले बनाया था वहां पे हमने क्या यूज किया, वाई ट्रेन, ठीक है। तो एक बार हमने इसे यूज किया है और एक बार हमने इसे यूज किया है। तो जब हम इसे यूज किए तो देखिए यहाँ पे क्या आ गया, ये लाइन आ गया। इसी को हम लोग कहेंगे यहाँ पे डब्ल्यू एक्स प्लस बी, ठीक है, ये हो गया। और ये दो जो पॉइंट आया वो क्या आया है, वो हमें y, इसे यहां से हटाएंगे, ये हो गया y ट्रेन और x ट्रेन की हेल्प से आया है, ठीक है। ये दोनों पॉइंट पहले से हमें गिवन थे और ये हमने फाइंड किया है, ठीक है। तो ये हो गया यहाँ पे। फिर उसके बाद हम लोग w equal to variable change करके देखेंगे, w equal to two hundred और b equal to hundred पे निकाल के कोशिश करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री फोर्टी डॉलर आएगा। देखिए अब इससे क्या हो रहा है, अब ये लाइन बनाने का क्या मतलब था, इससे ये पता चल पाया कि x equal to one point two मतलब यहाँ पे कितनी प्राइस होगी, ठीक है, अगर w equal to two hundred और b equal to hundred है तो, और ये कितना था वन थाउजेंड, तो one point two into one thousand, तो इससे पता चला कि बारह सौ स्क्वायर फीट, ठीक है, बारह सौ स्क्वायर फीट के एरिया के लिए कितना प्राइस होना चाहिए। तो हमने इस फॉर्मूले में पुट किया और पता चला कि तीन सौ चालीस डॉलर, ठीक है, तीन सौ चालीस थाउजेंड डॉलर की ज़रूरत होगी इतने स्क्वायर फीट साइज वाले हाउस को लेने के लिए, ठीक है। ये यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जब हम इसे प्लॉट करेंगे तो एक डिफरेंस आएगा। यहाँ पे एक बार इसे इरेज करके देख लेते हैं। 1.2 पे हम लोग इसे एक स्ट्रेट लाइन क्रिएट करेंगे तो ये यहाँ कहीं आएगा, जबकि हमने जो निकाला हुआ है 340, ठीक है, 340 तो यहाँ कहीं आएगा, ठीक है। इस हिसाब से तो ये लाइन कुछ इस तरीके से होनी चाहिए थी, ठीक। बट क्योंकि ये जो लाइन है ये किसके लिए है, W equal to hundred और B equal to hundred के लिए, और ये जो मैंने अभी यहाँ पे निकाला नीचे वो किसके लिए थे, W equal to two hundred और B equal to hundred के लिए, ठीक है। अगर हम इसे W equal to hundred और B equal to hundred पे निकालेंगे तो एग्जैक्ट यही पॉइंट आएगा। देख लेते हैं कैसे, ये हो जाएगा यहाँ पे one point two into hundred plus hundred, तो ये यहाँ पे आ जाएगा 220, ठीक है, जो कि यहाँ पे कहीं आएगा 220 आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से जैसे हम लोग W और B को चेंज करेंगे तो हमारी Linear Regression Model की जो लाइन है स्ट्रेट लाइन वो भी चेंज होगी। तो ये था हमारा यहाँ पे कोड, ठीक है। इसी के साथ मैं यहाँ पे लिखना चाहूँगा कॉन्ग्रेचुलेशन कि हमने क्या किया यहाँ पे, हमने यहाँ पे Linear Regression Model को कोड करके भी देखा, तो ये हमारा खुद का एक हाउस प्राइजिंग मॉडल तैयार हो गया, ठीक है। हाउस प्राइजिंग मॉडल जो कि Machine Learning Model है, Linear Regression की मदद से हमने हाउस प्राइजिंग मॉडल एक तैयार किया, ठीक है। अब यहाँ पे कोई भी, यहाँ पे कोई भी वेरिएबल लेके हम उसके प्राइस को एस्टिमेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा था यहाँ पे Linear Regression Model, ठीक है। आशा करता हूँ ये आपको यहाँ पे समझ आया होगा। Thank you.